Hello guys, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज की हमारी क्लास का टॉपिक है Determinants of Voting Behaviour, यानी कि मतदान व्यवहार के निर्धारक। तो आज हम बात करेंगे इसके मीनिंग्स को लेकर के, साथ में बात करेंगे कि भारत में मतदान व्यवहार के अध्ययन की कैसे उत्पत्ति होती है, यानी कि origin of the study of voting behaviour in India. And इसके बाद बात करेंगे हम इसके डिटर्मिनेंट्स के बारे में, यानी कि जो एक्चुअल में इसका टॉपिक्स है। तो कहने का मतलब ये है कि मतदान व्यवहार को कौन, ऐसे कौन-कौन से ऐसे तत्व हैं जो उसको इफेक्ट करते हैं, जो उसको प्रभावित करते हैं। बेसिकली अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताऊं, जैसे कास्ट की बात करें, कास्ट सिस्टम की बात करें, जेंडर की बात करें, है ना, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी क्लास को स्टार्ट करने से पहले फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, नीचे बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और आप हमसे सीधे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू, यानी कि इंस्टाग्राम के थ्रू। नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, just check out and follow this Instagram ID. And अगर आप हमसे का-, काफ़ी समय से जुड़े हुए हैं तो आप जानते हैं इस पूरे लेक्चर्स की पीडीएफ मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम का चैनल भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम इनके मीनिंग्स को लेकर के। देखिए, मतदान व्यवहार राजनीतिक व्यवहार का ही एक रूप माना जाता है, यानी कि वो voting behaviour अगर हम बात करें तो वो पॉलिटिकल बिहेवियर का ही एक रूप है, और जिसमें इस बात पर अध्ययन किया जाता है, इस बात का एनालिसिस किया जाता है इस बात को कि मतदाताओं यानी कि जो वोटर्स होते हैं वो कौन-कौन सी सिचुएशंस के आधार पर अपने मत का प्रयोग करते हैं, है ना। कभी-कभी ऐसा भी लगता है कि जब वोटिंग की जाती है तो हमारे मन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें चलती रहती हैं कि हम वोट क्यों दे रहे हैं, क्या एस्पेक्ट्स हैं, क्या रीजंस हैं, क्या हमारे टारगेट हैं। हम वोट देते समय यानी जितने भी लोग वोट दे रहे हैं उस समय उनका एक्साइटमेंट का लेवल क्या है, क्या वो एक्साइटेड हैं वोट देने के लिए, या फिर वो ऐसे ही दबाव में वोट दे रहे हैं, या फिर वो नॉर्मल ऐसी आ, मतलब चलो ठीक है वोट है, इलेक्शंस हैं, चलो डाल आते हैं, उन्हें नहीं पता सामने कौन कैंडिडेट है। सारी चीज़ों का आ, बहुत ही गहराई से अध्ययन किया जाता है। और साथ में ये भी देखा जाता है कि लोग वोट करते समय कितने ज़्यादा मतलब एक्साइटमेंट के साथ साथ में कितने ज़्यादा वो उदासीन है, यानी कि लेज़ीपन है लोगों में। और ये चीज़ें हमने काफ़ी बार वोटिंग करते हुए लोगों को देखा है कि भाई इलेक्शन है लेकिन वो सीरियस नहीं है। मतलब ऐसा भी नहीं है कि आप पूरे दिन वहीं पर खड़े रहो, नहीं, जब टाइम होता है वोट का तो बहुत लोग बहुत ही मतलब एक्साइटेड के साथ जाते हैं और वो अपना सेल्फी वेल्फी लेकर के देखते हैं, देखो मैंने वोट दिया और मैंने अपने पसंदीदा कैंडिडेट को वोट दिया, फॉर रीजंस, रीजंस भी बताते हैं वो क्यों दे रहे हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं आ, जो जाते हैं, ठीक है, ठीक है चलो डालाते हैं लेकिन कैंडिडेट का कुछ पता नहीं है, ठीक है। उन्होंने तो कहा कि ठीक है भाई एक एज है, मेरे पास वोटिंग है, ठीक है, अपना इलेक्शन से डाला है, मतलब ऐसे ही नॉर्मल उदासीन लेजीनेस, उनका कोई टारगेट नहीं है, उनकी तरफ से कोई जीते कोई हारे उनको कोई मतलब नहीं है। तो ऐसे लोग भी हैं। इन सबको स्टडी किया जाता है, इन सबको एनालिसिस किया जाता है और साथ में बहुत सारी चीज़ें इसमें रखी जाती हैं, क्वेश्चनिंग की जाती है। और अब बात करते हैं हम भारत में मतदान व्यवहार के अध्ययन की उत्पत्ति कैसे हुई, कहाँ से स्टार्ट होती है। तो चुनाव के अध्ययन के विषय को नॉर्मली सेफोलॉजी कहा जाता है। थोड़ा सा इसको हाईलाइट कर लेना क्योंकि वेरी शॉर्ट में क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं कि सेफोलॉजी किसे बोलते हैं। तो अलग-अलग नाम से आपको इसमें बताए जाएंगे कि भाई, क्योंकि ऑप्शन में वैसे मल्टीपल चॉइस में क्वेश्चन आते हैं तो, तो भी आपसे अलग-अलग करके पूछे जाते हैं, लेकिन सेफोलॉजी इसको बोलते हैं, इसको हाईलाइट कर लेना। तो मत व्यवहार का जो अध्ययन है वो चुनाव अध्ययनों का ही एक भाग होता है। इसका ध्येय यानी कि इसका जो टारगेट है वो चुनाव के समय मतदाताओं के व्यवहार के विषयों में प्रश्नों का विश्लेषण करना होता है। तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो वोटर्स के लिए होते हैं, जैसे कि जैसे कि मतदाता किसी उम्मीदवार को वोट क्यों देते हैं, उनका क्या पर्सपेक्टिव है, आपको वोट देने का अधिकार है आपका, एक लिमिटेड एज के बाद में आप वोट दे सकते हो कि 18 प्लस के बाद में भारत में वोट देने का अधिकार सबको मिल जाता है। तो वो उसमें आप वोट को क्यों दे रहे हैं। और इसके अलावा मतदाता यानी कि जो वोटर्स है वो किसी उम्मीदवार को वोट क्यों दे रहे हैं, है ना, या चुनाव में एक ही पार्टी को वो क्यों पसंद करते हैं, क्या वे आर्थिक कारक होते हैं या वो दृढ़ नेतृत्व होता है उनका, यानी कि वो बहुत ही स्ट्रिक्ट लीडरशिप के आधार पर उनको देते हैं। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिन पर मतदान के निर्धारकों से संबंधित कुछ अध्ययन होता है, स्टडी की जाती है इन क्वेश्चनों के बेस पर। और इन्हीं से देखो आंकड़े सामने आते हैं, इन्हीं से डाटा सामने आते हैं कि कितनी परसेंटेज में लोग किस पार्टी को पसंद कर रहे हैं, कितनी परसेंटेज में लोग किस कैंडिडेट लीडर को पसंद कर रहे हैं। तो एग्जैक्टली जो भी आप न्यूज़ पे देखते हो ये एक अध्ययन ही है, ये एक अप्रोक्सीमेटली में चलते हैं, कुछ भी ऐसा स्टैंप नहीं है कि हाँ एग्जैक्टली इतने ही होंगे, इनमें कुछ ऊपर नीचे चलते रहते हैं। भारत के पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो भारत में 1990 के दशक में चुनावी अध्ययन की पहल को आरंभ करने का जो श्रेय है, जो कंट्रीब्यूशन है, जो डेडिकेशन है, वो शिक्षाविद योगेंद्र यादव को दिया जाता है, जो कि सी एस डी एस के संबंधित रहे हैं। और यह सही लोकनीति के नाम से जाने वाले एक संगठन के बैनर तले चुनाव के अध्ययन का नियोजन करते हैं। यानी कि एक संगठन, एक ऑर्गेनाइजेशन है सी एस डी एस। और अब आपके लिए क्वेश्चन है सी एस डी एस की, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको कमेंट सेक्शन में बतानी है, ठीक है। गूगल है आपके पास में, नेट बढ़िया मिला हुआ है आपको, सबसे बढ़िया नेट है, फटाफट से इसको सर्च करो, नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ सी एस डी एस का मतलब क्या होता है। बेसिक चीज़ चीज़ें मैंने आपको बता दी है। बेसिकली चुनाव अध्ययन के लिए एक संगठन को तैयार किया गया था और तो ये क्वेश्चन आपके लिए फटाफट से चलो सर्च करना है। हाँ, लेकिन पहले इस पूरे लेक्चर्स को अटेंड करने के बाद कभी बीच में इसको रोक करके अपना गूगल सर्च करने लगो फिर से वापस आओ, तो ऐसा नहीं करना है। पहले इसको पूरा अटेंड करना है, उसके बाद में ये सारी चीज़ें जो भी मैंने आपको क्वेश्चन दिया उसको सर्च करना है, ठीक है। तो सी एस डी एस टीम के सदस्यों के रूप में देश में कई यूनिवर्सिटीज़ के जो विद्वान हैं, जो उनके आ, मतलब स्कॉलर हैं, उन्होंने चुनाव अध्ययन का प्रबंध किया। तो ये 1990 से चला रहा है ये जो भी एनालिसिस होता है चुनाव पर, जो भी स्टडी की जाती है, बेसिक सी बात है, ठीक है, काफ़ी पुराना है। और इसमें सन को लेकर के डेट को लेकर के कंफ्यूज नहीं होना है। किसी बुक्स में आपको 1991 भी नज़र आ सकता है, 1992 भी नज़र आ सकता है। सो प्लीज़ इस चीज़ को लेकर के ज़्यादा कंफ्यूज मत होना कि मैम ने तो 1990 बताया था, उन्नीस सौ नब्बे बताया था, हमने तो उन्नीस सौ इक्यानवे पढ़ा, तो that is a not important, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे मतदान व्यवहार के निर्धारक तत्व यानी कि Determinants of Voting Behaviour। वो कौन-कौन से मतदान व्यवहार के निर्धारक तत्व हैं जो बेसिकली पूरे मतदान को प्रभावित करते हैं। सबसे पहले है वर्ग यानी कि क्लास। वर्ग समस्त प्रकार के समाजों में एक व्यापक बल यानी कि फोर्स के रूप में काम करता है। नस्ल तथा प्रजाति की भांति इसका प्रभाव कभी शुष्क होता है यानी कि कभी बहुत ही कम होता है, बहुत ही छोटे लेवल पर होता है, कभी बहुत ज़्यादा विस्फोटक के रूप में होता है। वर्ग की अवधारणा यानी कि थिंकिंग, सोच, चाहे मार्क्स के बारे में देखें या फिर वेबर, वेबर को लेकर के बात करें, इसका आशय आर्थिक निधि यानी कि इकोनॉमी एनवायरमेंट्स के महत्व के रूप में माना जाता है, चाहे वो मानवीय पूंजी के रूप में हो या प्रतीकात्मक पूंजी के रूप में हो या फिर सामाजिक पूंजी के रूप में हो। तो यहाँ पर क्लास को हर एक तरीके से एक्सप्लेन किया जाता है। भारत में मतदान व्यवहार पर वर्गीय आधार की भूमिका से मनन नहीं किया जा सकता। भारतीय जनता का मत व्यवहार सन उन्नीस सौ इकहत्तर तक दो बातों पर आधारित था। अगर हम बात करें उन्नीस सौ इकहत्तर की, तो वहाँ पर जनता सिर्फ दो तरीके से वोट देती है, यानी कि माइंड में दो चीज़ें चल रही होती थी। पहला, कौन सा उम्मीदवार जीत रहा है जिससे कि वोट व्यर्थ ना जाए, है ना। उनका वोट का वो वैल्यू रखते थे, लेकिन उस लेवल पे कि कौन सा व्यक्ति जीत रहा है, कौन सा कैंडिडेट जीत रहा है, तो हम उसको वोट देंगे ताकि हमारी वोट खराब ना जाए, क्योंकि जो हारेगा अगर हमने उसको वोट दे दिया और वो हार गया तो हमारी वोट खराब हो जाएगी, ऐसा उनके माइंड में चलता था। एंड then second जो था वो दल की आस्था, यानी कि उन्हें पार्टी में आस्था, वो कौन सी पार्टी को सबसे ज़्यादा पसंद करते थे। अब वो हारे या जीते उन्हें कोई मतलब नहीं था, तो वो दो ही तरीके से वोट का इस्तेमाल करते थे, वोट का प्रयोग करते थे, अपना वोटिंग करते थे कि सबसे पहले तो वही कि जो सा उम्मीदवार जीत रहा है, एक तो उसको वोट देनी है, ठीक है, ये पहले पता करवा लिया। और उसके बाद अगर किसी पार्टी को लेकर के बिलीव्स, फेथ बहुत ही ज़्यादा, बहुत एक्सट्रीम लेवल पर हैं, तो वो उसे देते थे। तो दो तरीके से वोटिंग को वहाँ पर यूज़ किया जाता था।
लेकिन सन 1972, 1977, 1980, 1984 के लोकसभा चुनाव में ये स्पष्ट हो गया कि मतदाताओं के लिए सामाजिक और आर्थिक विकास से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण सवाल हों तो वो जीतने वाले उम्मीदवार व दलीय व्यवस्था को भी अनदेखा कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ें धीरे-धीरे लोग अवेयर हुई, धीरे-धीरे चीज़ें चेंजेस हुई, क्योंकि देखिए इस पूरी दुनिया में कुछ भी परमानेंट नहीं है। आपकी सोच अगर दस साल पहले कैसी थी, हो सकता है आज कुछ चेंज हो गई हो। तो वोटिंग को लेकर के भी लोगों के जो पर्सपेक्टिव थे वो चेंज हुए। उन्नीस सौ इकहत्तर के इलेक्शंस में वो दो तरीके से सोचते थे, लेकिन धीरे धीरे जब लोकसभा चुनाव जो भी हम बात करें सेवेंटी टू, सेवेंटी सेवन है ना, और eighty, eighty four and then eighty nine तक की भी बात करें तो वहाँ पर लोग सोशल लेवल पर और इकोनॉमी लेवल पर सोचने लगे थे कि भाई हम हम वोट सिर्फ उसे ही देंगे, उसी कैंडिडेट को देंगे जो सोसाइटी के लेवल पर कुछ अच्छा कर रहा है या फिर वो आर्थिक रूप से, इकोनॉमी रूप से कुछ अच्छा कर रहा है, इस बात पर। तो क्लास में भी अलग-अलग तरीके से इफेक्ट करता है पूरे voting behaviour को। एंड then second point है जाति यानी कि कास्ट। इस पॉइंट से यानी कि हम जाति की बात करें तो एक स्टेटमेंट बड़ा ही ज़बरदस्त आता है यहाँ पर कि भारतीय जनता अपना मत नहीं देती है बल्कि अपना मत जाति को देती है। तो Indian people do not cast their vote, they vote their caste basis. यानी कि हम कास्ट की बात करें, जाति की बात करें तो भाई पॉलिटिक्स में जाति को मतलब आप इंक्लूड ना भी करो ना तो भी मिक्सअप हो जाएगी। जाति जो जाति है वो उसका राजनीतिकरण किस तरीके से होता है, उसका जातिकरण किस तरीके से होता है, आप खुद भी समझ नहीं पाओगे। जाति व्यवस्था की बात आती, जब भी जाति की बात आती है तो पॉलिटिक्स अपने आप ही उसमें जुड़ जाती है। तो आप पॉलिटिक्स करते हो, ठीक है, उसमें जाति अपने आप चिपक जाती है। आपने देखा होगा अभी हाल फिलहाल में जो विधानसभा इलेक्शंस हुए थे, वहाँ पर मैंने अपने आ, मतलब आँखों से चीज़ें देखी हैं कि लोग अपने एक वोट को लेकर के बहुत ही असमंजस की स्थिति में थे, बहुत ही कंफ्यूज थे वो। क्यों? क्योंकि वो कह रहे थे कि एक वोट है, हम आ, पार्टी को दें या फिर हमारी कास्ट का जो कैंडिडेट खड़ा है, जो विधायक खड़ा है, या उसे दें। क्योंकि अगर कास्ट की बात आती है तो हम इस कैंडिडेट को देंगे, अदरवाइज़ पार्टी तो हमारे सामने है ही। तो इस चीज़ को लेकर के बहुत ही कन्फ्यूज़न वाला जो माहौल था उन्होंने क्रिएट किया हुआ था। अब इससे साबित होता है कि आप अगर पॉलिटिक्स कर रहे हो तो आपके लिए नेशंस इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए सामाजिक स्थिति, आपके लिए आर्थिक स्थिति या आप समाज में कितना ज़्यादा अच्छा कर सकते हो वो इम्पोर्टेंट नहीं, नहीं कास्ट इंपॉर्टेंट है कि आपकी कास्ट वाला सामने खड़ा है, अब चाहे वो क्रिमिनल हो, अब चाहे उसने कितना ही कुछ मतलब कितना ही सोसाइटी के लिए अच्छा ना किया हो, उसके नेगेटिव एस्पेक्ट सारी चीज़ें हैं, बट वो आपकी कास्ट का, इसलिए आप उसे वोट कर रहे हो। तो ये चीज़ें भारत में बहुत ज़्यादा देखी जाती हैं। तो यहाँ पर अगर हम कास्ट की बात करते हैं तो ये मतदान व्यवहार को पूरी तरीके से इफ़ेक्ट करता है, बहुत बड़े लेवल पर प्रभावित करता है कि लोग एक अच्छी पार्टी, एक अच्छे लीडर को चुनने के बजाय अपने कास्ट के हिसाब से लीडर को चुनते हैं। और ये चीज़ें आप भी देखते हो, ये चीज़ें हमने भी देखी है।
और यहाँ पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि आप किसी भी चीज़ का निर्माण जाति के आधार पर नहीं कर सकते, आप राष्ट्र का निर्माण नहीं कर सकते, आप नैतिकता का निर्माण नहीं कर सकते। आप किसी वस्तु का निर्माण अगर जाति के आधार पर करेंगे तो उसमें दरार आ जाएगी और वो कभी भी पूरा नहीं होगा। लेकिन कालांतर में भारत में न केवल जाति का राजनीतिकरण हो गया है, अपितु राजनीति का भी जातिकरण हो गया है। तो राजनीति और जाति, आपको क्लैरिटी कहीं नजर नहीं आएगी, सब कुछ मिक्सअप है। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर है जाति व्यवस्था नहीं कि कास्ट सिस्टम। जाति व्यवस्था प्राचीन समय से ही भारतीय समाज का एक अभिन्न अंग रही है, क्योंकि अगर आप प्राचीन में भी थोड़ा सा अपने आप को पहुंचा करके देखोगे तो वहाँ आपको नजर आएगी जाति व्यवस्था बहुत ही ज़बरदस्त वाली। क्योंकि आज तो बहुत ज़्यादा अनटैचेबिलिटी शायद बहुत हद तक कम हो चुकी है, लेकिन उस समय पर तो बहुत ज़बरदस्त थी कि सामने से अगर कोई दलित परिवार या दलित परिवार का कोई भी व्यक्ति सामने से आ रहा है तो जो मतलब बड़े लेवल के जो कास्ट से रिलेटेड थे वो लोग उनके सामने नहीं आते, उनको अपने सामने से हटा देते थे। ये ऐसी व्यवस्था वहाँ पर देखी गई है। शायद आज आ, कुछ क्षेत्रों में आपको देखी जाए, क्योंकि पूरी तरीके से देखो इस, इसको स्पॉइल नहीं किया गया, इसको फिनिश नहीं किया गया, कहीं कहीं पर ये चीज़ें हमें दिखाई देती है। इनफैक्ट बहुत सारी जगह मैंने खुद से अपनी आंखों से देखी है कि आप इलेक्शन टाइम में आप उनके घर जाकर के बैठ करके पानी भी पीते हो, आप खाना भी खा लेते हो। क्यों? क्योंकि आपको उनसे वोट चाहिए। और अगर शादी का कार्ड आता है तो भी आप पहुंच जाते हो, खा पी लेते हो, ठीक है। लेकिन अगर वही बंदा आपके घर आता है तो वो आप जिस चेयर पर वो बैठा हुआ है उसके जाने के बाद में आप उस चेयर को धोते हो, पानी से धोते हो। तो ये चीज़ें जब मैंने देखी मुझे बड़ा ही अजीब, मतलब अजीब फीलिंग्स आई कि क्या ही है, इंसान ही तो बैठा है, आप किस तरीके से उसे ट्रीट कर रहे हो। अगर वो चीज़ें मुड़ करके देखने लगी कि क्या हो रहा है तुम्हारे पीछे, तुम जिस चेयर पर बैठे हो वो चेयर आपके जाने के बाद में धोई जाती है, तो आप में और उस अंग्रेज में जो उस समय पे शासन था, है ना, जब बाहर के शहरों में यानी कि अब्रॉड में इंडियंस के साथ ऐसा होता था, तो उसमें और आज की सिचुएशन में क्या ही अंतर है, कुछ भी नहीं है, आज भी वैसा ही है फिर तो। तो थोड़ा मुझे बहुत बुरा लगा उस चीज़ को लेकर के। तो इसी मैं बताऊं तो भाई कास्ट सिस्टम बहुत ही गहराई तक भारत में इंक्लूडेड है। शायद आने वाले पचास साल, सौ साल भी लग सकते हैं इसको फ्रीली भारत से निकालने के लिए, क्योंकि लोग खुद ही नहीं चाहते इससे बाहर निकलना, तो और ही क्या कर सकते हैं। तो भारतीय समाज और राजनीति को कदाचित किसी भी तत्व ने इतना ज़्यादा प्रभावित नहीं किया जितना कि जाति ने प्रभावित किया है। पूरी पॉलिटिक्स आप देख लीजिए, आप किसी ऑर्गेनाइजेशंस की बात करिए, आप मैंने कि जितने भी आप काम को देखें, वहाँ पर थोड़ा सा भी आप स्टडी करें, एनालिसिस करें, तो बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली ये पॉइंट आता है जाति। भारत में कई धर्म बाहर से आए, यहीं पर फले फूले, लेकिन रिजल्ट यहाँ पर ये निकलता है कि यहाँ पर धर्मों का जन्म हुआ और लेकिन यहाँ पर जो जड़ें हैं वो जातियों की बड़ी मजबूत हैं। यहाँ पर धर्म को लेकर के चीज़ें उतनी लेवल पर काम नहीं करती जितने लेवल पर जातियों के काम करती है।
जाति को लोग अपनी प्रायोरिटी में रखते हैं, not a nation. ठीक है, कोई नेशन को रखता है तो ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन बहुत कम लोग मिलेंगे आपको। शौक दिखाने के लिए तो हज़ारों लोग मिल जाएंगे कि हम नेशन है, हमारा देश सबसे ऊपर है हमारे लिए। नहीं, उनकी कास्ट सबसे ऊपर है, क्योंकि जब सिचुएशंस आती है तो वो अपने कास्ट को प्रायोरिटी देते हैं। और अगर इलेक्शंस की जब आते हैं, फिर वोटिंग की बातें आती है, तो फिर तो ये बहुत प्रभावशाली का रीजंस बन जाता है। तो ये भी एक ऐसा डिटर्मिनेंट्स है जो voting behaviour को प्रभावित करता है। एंड then next point है जेंडर यानी कि लिंग, और ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली कारक एक मतलब डिटर्मिनेंट्स माना जाता है voting behaviour के पर्सपेक्टिव से कि भारतीय राजनीति को किसी भी तत्व से इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है जितना कि जेंडर से पड़ता है। Because of अगर हम जेंडर को लेकर के चीज़ें देखें तो आज तो बहुत ज़्यादा अवेयरनेस है, आज तो ऑर्गेनाइजेशन से, एन जी ओ से वुमेंस जुड़ी हुई हैं, खुद की कोई पॉलिटिकल पार्टी से वो लीडरशिप की भूमिका निभा रही हैं। अगर हम पॉलिटिक्स एस्पेक्ट्स की बात करते हैं तो काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशन से इस समय वुमेंस जुड़ी हुई हैं। ठीक है, अपने आप को रिप्रेजेंट भी करती है कैंडिडेट के रूप में भी, पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी वो अपना जो दमखम है वो दिखा रही हैं। लेकिन ओवरऑल जब हमारे पास डाटा आते हैं voting behaviour का कितना ज़्यादा प्रभावित ये जेंडर करता है, ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चनिंग वाली होती है। क्योंकि अगर हम यहाँ पे बात करें तो कुछ फैमिली आज भी आपको नज़र आएंगी इंडिया में कि वहाँ पर पुरुष प्रधान की जो फीलिंग्स है वो भी अभी बरकरार है और 80% फैमिली में आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। 20% थोड़ा सा अवेयर हो सकते हैं, शायद वो हो भी चुके हैं कि उन उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनकी वुमेंस उनके लेवल से काम कर रही है, ठीक है, वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। लेकिन आज भी eighty percent, eighty nine, eighty, eighty two, eighty five percent के लगभग ऐसी फैमिली है जहाँ पर उस फैमिली के जो मेल हैं वो जहाँ भी वोट करेंगे, जिस भी कैंडिडेट को वोट करेंगे, उस फैमिली की जो भी महिलाएं हैं, जो भी फीमेल्स हैं, जो वोट कर सकती हैं, वो वहीं पर वोट करेंगे। फोर्सफुली कराओ या फिर आ, मतलब कैसे भी कराओ, उनकी कोई भी ऐसे एस्पेक्ट्स नहीं है, उनका कोई डायरेक्शन नहीं है, उनकी कोई भी ऐसा नहीं है कि भाई किस कैंडिडेट को पसंद करती है, कोई मतलब नहीं है। उनके घर वाले जो भी हैं, उनके पुरुष जो भी हैं उनके फैमिली में, वो जहाँ पर वोट करेंगे वो भी वहीं पर वोट करेंगे, क्योंकि उनको कहा जाता है कि हमने जहाँ वोट की आपको भी वहीं पर वोट करनी है, वो करती हैं। ये चीज़ें खुद से आप देख लेना अपने आसपास, बहुत सारी ऐसी फैमिलीज आपको मिल जाएंगी। लेकिन शायद आज इस समय स्थिति बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी है, तो काफ़ी सारी फैमिली भी आपको ऐसी मिलेगी जहाँ पर जो फीमेल्स हैं वो अपने तरीके से वोट करती हैं, उनको पता है क्योंकि वो अवेयर हो चुकी हैं। एजुकेशन जो चीज़ होती है वो सिचुएशंस को बदल देती है, एजुकेटेड हो रही हैं, बाहर निकल रही हैं, चीज़ों को समझ रही हैं, उनके लिए कौन लीडर से काम करता है। इस बार भी आप देख ले, इस बार भी आप आपने देखा होगा चुनावी जो हाँ नतीजे सामने आते हैं वहाँ पर फीमेल्स का सबसे ज़्यादा अवेयरनेस का ये चीज़ें डाटा सामने आया था कि उन्होंने वोटिंग दी तो वो सिक्योरिटी को लेकर दी, उन्होंने किसी के दबाव में किसी को वोट नहीं किया। तो ये चीज़ें देखने को मिलती है, काफ़ी पॉजिटिव इफेक्ट सामने आते हैं voting behaviour को लेकर के जेंडर इस पॉइंट को। लेकिन यहाँ पर चाहे हम कुछ भी गए, जेंडर एक ऐसा पॉइंट है, चाहे वो नेगेटिव एस्पेक्ट्स की बात करें, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स की बात करें, वो पूरी तरीके से voting behaviour को प्रभावित करने वाला डिटर्मिनेंट्स है। सो गाइज ये था proper lectures determinants of voting behaviour का। आई होप सो ये लेक्चर आपको क्लियर आउट हुआ होगा। आपके बहुत सारे जो भी क्वेश्चन थे voting behaviour को लेकर के, मीनिंग्स को लेकर के, उसके डिटर्मिनेंट्स को लेकर के, वो शायद क्लियर आउट हुए होंगे। और जो क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछा था अभी, उसका नीचे कमेंट सेक्शन में जवाब देना है, आपको रिसर्च करके देना है कि क्या है वो वर्ड जो चार वर्ड मैंने आपको बोले थे। अगर अभी अटेंड किया है लेक्चर तो पीछे जाओ, स्टार्टिंग से देखो, बीच में मैंने उस वर्ड को बोला था, उस वर्ड का क्वेश्चंस बना करके आपको दिया था, नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोगों को बताना है। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना है, फटाफट से इसको शेयर कर दो अपने दोस्तों के यहाँ पर, उनको भी तो पता चलना चाहिए कि भाई थर्ड सेमेस्टर क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं और इस समय हम बारहवें लेक्चर पर हैं। इससे पहले वाले लेक्चर्स आपको कैसे लेने नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है और साथ में इसको सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, बिकॉज ऑफ सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।